तो welcome back everyone, my name is Sayan Ghosh. चलिए शुरू करते हैं आज का एनालिसिस, जहाँ पे स्टडी करने वाले कि कल के दिन that is on Friday Nifty plus bank Nifty में क्या ट्रेड प्लान हो सकता है, थोड़ा डिटेल में डिस्कशन करेंगे। साथ ही साथ देखेंगे कि आज के दिन मार्केट ने कैसा परफॉर्म किया और कहाँ कहाँ एक ट्रेड अपॉर्चुनिटी हो सकता था। सबसे पहले यहाँ पे मैंने टाइम फ्रेम 15 मिनट रखा है और bank nifty का चार्ट यहाँ पे देख रहा हूँ। तो यहाँ पे अगर हम ट्रेड अपॉर्चुनिटी का बात करें तो कहाँ कहाँ ट्रेड अपॉर्चुनिटी हो सकता था। एकदम सुबह सुबह देखो, यहाँ पे हमने सुबह डिस्कस भी किया था कि एक रेजिस्टेंस लेवल है, अगर इसके ऊपर मार्केट जाता है तो बहुत अच्छा बुलिश मोमेंटम मिल सकता है, नहीं तो मार्केट यहाँ से फॉल कर सकता है छोटा बहुत। अब हाँ, मैंने ये भी कहा था कि अगर आप सेलिंग करते हो तो बहुत क्विक आपको वहाँ पे एग्जिट भी करना पड़ेगा, क्योंकि सेलिंग छोटा आएगा और बाइंग बहुत बिगर आएगा। वही हुआ, मार्केट स्लो एंड स्टडी नीचे आया। bank nifty का बात करें, ये एकदम आज का जो लो था, ओपनिंग लो था ऑलमोस्ट वहाँ आके फिर इसने यहाँ पर रिवर्सल कैंडलस्टिक बना के फिर रिवर्स किया। तो बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी आज के दिन मिला, बाइंग में मिला, सेलिंग में मिला, वापस फिर बाइंग में मिला। तो बहुत अच्छा मार्केट आज के दिन रहा इन bank nifty. अभी ऑलमोस्ट अगर टाइम देखें, टाइम हो रहा है यहाँ पे तीन बज के बाईस मिनट, तो मार्केट क्लोजिंग में अभी टाइम है, ठीक है। तो अब नेक्स्ट दिन का प्लानिंग क्या हो सकता है उसके बारे में डिस्कस करते हैं। देखो ओवरऑल अगर यहाँ पे देखें, अगेन मार्केट ने अपना रेजिस्टेंस मेंटेन कर रखा है। इस बॉक्स को अगर मैं थोड़ा सा थिकनेस बढ़ा दूं तो this is again a resistance level. Last अभी पंद्रह मिनट भी हाथ में नहीं है, आ, थोड़ा देरी मार्केट क्लोजिंग में है, तो फिलहाल अभी तक यही रेजिस्टेंस है। तो कल के दिन हमें क्या ऑब्जर्वेशन रखना है bank nifty में, that is upside fifty two thousand eight hundred level. ये एक फिलहाल एक रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। और एक क्लोजिंग ध्यान से देखना, अगर ये क्लोजिंग अभी थोड़ा सा रिवर्स होके इसी रेंज के अंदर, मतलब ये जो लो है इस लो के ऊपर क्लोजिंग देता है, तो कहीं ना कहीं चांसेस are there, ये लो है fifty two thousand five twenty का। तो अगर मार्केट कहीं ना कहीं अपना इस रेंज के अंदर क्लोजिंग देता है तो चांसेस will be huge कि अगर कल के दिन मार्केट गैप ओपनिंग हुआ, वो नीचे आके यहाँ से बहुत तेज़ी से अपसाइड मूव कर सकता है। क्योंकि अगर देखो bank nifty को ध्यान से देखो, bank Nifty continue range bound है कई दिनों से। यहाँ पे अगर ध्यान से देखें तो पाँच तारीख से अभी तक मार्केट टोटल रेंज बाउंड है, मेजर कोई मोमेंटम इसने दिया नहीं। हाँ, इंट्राडे में मोमेंटम आ रहा है बट मेजर कोई मोमेंटम मार्केट में नहीं दिख रहा है। तो ये चीज़ हमें ऑब्जर्वेशन मिल सकता है कल के दिन में, ठीक है। तो ऑब्जर्वेशन करना पड़ेगा, देखना पड़ेगा मार्केट ओपन कहाँ होता है। तो फॉर एग्जांपल जैसे हमने बोला, गैप अप होने के बाद हमें देखना है कि मार्केट अपना ओपनिंग के ऊपर सस्टेन कर रहा है कि नहीं कर रहा। अगर ऐसा होता है तो अगेन हम बुलिश अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। अब तक का जो एकदम हाईएस्ट लेवल था वो कहाँ पे है वो देख लेते हैं। अब तक का जो हाईएस्ट लेवल था यहाँ पे around this level fifty three thousand three fifty level, ठीक है। तो यहाँ तक का एक मोमेंटम एक्सपेक्ट कर सकते हैं within one और two days. Fine, I hope यहाँ तक क्लियर हो गया। अब नेक्स्ट यहाँ पे देखते हैं कि नेक्स्ट और क्या प्लानिंग हो सकता है। फॉर एग्जांपल अगर हम देखा कि मार्केट कहीं ना कहीं इस रेंज के अंदर ओपन हो रहा है, रेंज है हमारा ये लेवल, हम वेट करेंगे अगर मार्केट इस लेवल के ऊपर सस्टेन करे then we can get a bullish momentum. अगर मार्केट इस लेवल के नीचे आता है, ये है हमारा fifty two thousand four hundred level, अगर इसके नीचे आता है तो माइनर एक सेलिंग अपॉर्चुनिटी मिल सकता है।
और अगर मार्केट 52,200 के नीचे सस्टेन करता है, जो आज के दिन लो बनाया था मार्केट ने, that is a strong support level. अगर इसके नीचे आता है तो फिर हम यहाँ पे एक बीरिश अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं, ठीक है। तो वेट एंड वॉच करना है, मेजर लेवल ब्रेक करे तभी यहाँ पे कोई ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी देखेंगे। तो ये हो गया हमारा bank nifty में, ठीक है। अब क्विकली NIFTY में जाने वाले हैं। NIFTY में जाने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो क्विकली सब्सक्राइब कर लेना, नहीं तो कई सारे वीडियो आप मिस कर जाओगे, ठीक है। ओके नाउ तो फिर अभी यहाँ पे एनालिसिस करते हैं NIFTY में। तो NIFTY में देख सकते हैं मार्केट ने आज बहुत अच्छा यहाँ पे मोमेंटम दिया। यहाँ पे ध्यान से देखना, मैं जो चीज़ यहाँ पे bank nifty में दिखाना चाहता था वही हमें यहाँ पे NIFTY में देखने मिला। जैसे मैंने bank nifty में दिखाया, मार्केट कई दिन से साइडवेज था, अगर रेंज ब्रेकआउट होता तो बहुत अच्छा मोमेंटम देखने को मिलेगा, वही आज के दिन हमें देखने को मिला। This is a 15 minute time frame of Nifty, ठीक है। तो अगर हम सुबह से ऑब्जर्व करें, सुबह सुबह हमें कई सारा ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी मिला है। यहाँ से मार्केट ने बाउंस बैक किया, in a smaller time frame एक ट्रेड अपॉर्चुनिटी हो सकता था। अगेन एक रेजिस्टेंस लेवल के आसपास से मार्केट ने सेलिंग किया, इसका एनालिसिस हमने दिया था। हाँ, मैंने आपको बताया था कि बिगर सेलिंग शायद से ना मिले, या तो मार्केट इस लेवल या तो यहाँ तक आ सकता है, तो वही आया। फिर 15 मिनट टाइम फ्रेम में हैमर बना के मार्केट वापस अपसाइड मूव किया, तो बहुत अच्छा मोमेंटम यहाँ भी देखने को मिला। तो ये बिगर मोमेंटम इसलिए आया, वो भी समझा देता हूँ। ये बिगर मोमेंटम तभी आता है जब ऊपर के सेलर्स मार्केट से एग्जिट करते हैं। अगर आप ध्यान से देखो, कल का जो मार्केट था यहाँ पे सेलर बहुत एग्रेसिवली एक्टिव थे, जो मार्केट को कहीं ना कहीं twenty four thousand six fifty six sixty के आसपास रेजिस्टेंस क्रिएट कर रहे थे। आज सुबह भी वही हुआ, तो ये सेलर मार्केट में प्रेजेंट थे। अब मार्केट जब नीचे आया, यहाँ पे जब इसने टाइम पास किया तो सेलर कहीं ना कहीं डरने लग गया कि भाई अगर मार्केट ऊपर जाता है तो हम लॉस करेंगे। तो जैसे ही मार्केट ने ये कैंडल ब्रेक दिया, आप देखो यहाँ से गैप बना के मार्केट ऊपर किया, मतलब कहीं ना कहीं सेलर यहाँ पे एग्जिट कर रहे थे। अब सेलर एग्जिट करेंगे तो बायर एंट्री करेंगे, इसलिए मार्केट अपसाइड में एक हाई बना के आया, that is around twenty four thousand eight thirty level. अब आप लोगों से मुझे क्वेश्चन है, क्या लगता है क्या मार्केट 25,000 लेवल टच करेगा नेक्स्ट वीक में? मतलब नेक्स्ट वीक तो Budget है ऑन ट्वेंटी थर्ड, अगर टच करता है तो बहुत अच्छा एक सेलिब्रेशन तो जरूर होगा। तो ऑब्जर्व करेंगे मार्केट क्या करता है, आप अपना ओपिनियन जरूर बताना। अब यहाँ पे फर्दर एनालिसिस करते हैं कि कल के लिए कौन सा लेवल इंपॉर्टेंट हो सकता है। देखो फिलहाल जो इंपॉर्टेंट लेवल मुझे यहाँ पे देखने को मिल रहा है, दिस इज लेवल, ये है 24,650 लेवल। अपसाइड में ठीक 200 पॉइंट ऊपर है 24,850 लेवल। तो ये एक रेजिस्टेंस का, ये सपोर्ट का काम कर सकता है। और माइनस Support resistance का बात करें तो यहाँ पे एक माइनस सपोर्ट है, तो वेट एंड वॉच करने की मार्केट कल के दिन ओपन का होता है। For example market gap opening होता है, देखो अगर मार्केट गैप ओपनिंग हो गया, सीधा ओपन ही हो रहा है twenty four thousand eight eighty, eight ninety के आसपास, तो पॉसिबल है कि मार्केट नीचे आए, नीचे आए, थोड़ा सा ज़्यादा नीचे आ जाए, फिर अपना हाई ब्रेक करे। अगर ऐसा जब तक अपना हाई ब्रेक नहीं करता तब तक हम कोई बुलिश अपॉर्चुनिटी एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। हमें वेट एंड वॉच करना पड़ेगा कि मार्केट अपना हाई ब्रेक करे, पॉजिटिव एक प्राइस एक्शन बनाए। अगर ऐसा कुछ बनाता है तो बहुत अच्छा बुलिश मोमेंटम हमें देखने को मिल सकता है, ठीक है।
अब नेक्स्ट है यहाँ पे कि सर अगर मार्केट ना ज़्यादा गैप अप ना ज़्यादा गैप डाउन इस रेंज के अंदर ओपन होता है, 100 पॉइंट का रेंज है, अप साइड में है 24,850 लेवल, डाउन साइड में है 24,750 लेवल। तो अगर मार्केट इस रेंज के अंदर ओपन होता है तो wait and watch, total wait and watch कि अगर 850 के ऊपर सस्टेन किया we might get a bullish momentum. और अगर आप सोच रहे हो कि मार्केट इसके नीचे आने से सेलिंग करेंगे, एक्सपेक्ट मत करना कि अगर सेलिंग आता भी है वो सिंगल कैंडल में यहाँ पे सपोर्ट लेगा फिर बाउंस बैक करेगा। तो वेट एंड वॉच करेंगे कि मार्केट नीचे आए इस एरिया के आसपास, ये जो लेवल मैंने बनाया है दैट इज 650 के आसपास, यहाँ पे कोई बुलिश पैटर्न बना दे। अगर ऐसा कोई पैटर्न बनाता है तो फिर बहुत अच्छा बुलिश मोमेंटम यहाँ पे देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो आई होप यहाँ पे हमने क्विकली एक बार Nifty bank Nifty analysis कर लिया। अगर Nifty में गैप डाउन ओपनिंग होता है, काइंड ऑफ अगर मार्केट यहाँ ओपन होता है तो फिर अच्छा बुलिश मोमेंटम मिल सकता है, ठीक है। तो वेट एंड वॉच करना है मार्केट ओपन कहाँ होता है उस हिसाब से हम फर्दर अपना एनालिसिस रखने वाले हैं। और वन गुड न्यूज़ है, हम फिलहाल इस मंथ में शायद से स्टॉक के ऊपर एनालिसिस नहीं देखने वाले, नेक्स्ट मंथ से स्टॉक एनालिसिस आने वाला है। प्लस हमारे जो INSTAGRAM व्यूअर्स थे, INSTAGRAM में जो हमें फॉलो करते हैं, वहाँ भी हमने स्टॉक एनालिसिस फिलहाल के लिए पॉज किया था, तो वो भी इस वीक नहीं तो नेक्स्ट वीक से चालू होने वाला है, थोड़े से न्यू अंदाज में, एक न्यू टाइप का वहाँ पे पोस्टिंग होने वाला है, ठीक है। तो फिर चलिए मिलते हैं फिर अगले ट्रेडिंग डे में। Thank you very much.